सो ये कहानी शुरू होती है टूर्नामेंट ऑफ पावर से। Super Saiyan blue Goku and Jiren की फाइट चल रही थी। Super Saiyan blue Goku Jiren के सामने कुछ नहीं था। गोकू स्पिरिट बॉम्ब बनाने लगता है। जिरेन को हराने के लिए बाकी जो फाइटर्स भी गोकू को अपनी एनर्जी देते हैं। गोकू फाइनली स्पिरिट बॉम्ब को कंप्लीट करके जिरेन पे थ्रो कर देता है, पर जिरेन स्पिरिट बॉम्ब को कंट्रोल करता है एंड वापस से गोकू पे थ्रो बैक कर देता है। गोकू स्पिरिट बॉम्ब के अंदर चला जाता है, पर इस बार गोकू की अल्ट्रा इंस्टेंट एक्टिवेट नहीं होती एंड यहीं से कहानी डिफरेंट होगी। बीरस से पूछते हैं गोकू कहाँ गया, गोकू के साथ क्या हुआ। वीस रिप्लाई करके बताते हैं कहना मुश्किल है, गोकू मरा नहीं है पर गोकू बचा भी नहीं है, पता नहीं उस एक्सप्लोजन के अंदर क्या हुआ है। गोकू के अचानक गायब हो जाने के बाद यूनिवर्स सेवन का टूर्नामेंट पावर जीतना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था। वेजिटा गोहान फ्रीजा अपना पूरा दम लगा देते हैं, पूरी जान लगा देते हैं, पर जिरेन जैसे वॉरियर को वो नहीं हरा पाते। यूनिवर्स सेवन हार जाता है। जेनो यूनिवर्स सेवन को तबाह कर देते हैं, इरेज कर देते हैं and universe eleven tournament of power जीत जाता है। अभी कहानी आती है प्लेनेट वेजिटा पे। बारडॉक एंड गीने उनके बेटे कैकरोड को प्लेनेट अर्थ पे भेजने की तैयारी कर रहे थे कि अचानक से एक किड गोकू की आंखें खुल जाती है। गोकू बोलता है ये कौन सी जगह है, मैं कहां पर हूं, क्या ये एक स्पेस शिप है और ये लोग कौन है? दिखने में एक तो ब्लैक जैसा लग रहा है। बारडॉक एंड गिने आपस में बात कर रहे थे। गिने बोलती है एक बार फिर से सोच लो, बारडॉक हमारा बेटा बोलना भी नहीं सीखा है, क्या ऐसा करना ठीक रहेगा? बारडॉक रिप्लाई करता है इमोशनल नहीं होना है गीने, ये हमारे बेटे के लिए जरूरी है और अगर मेरा अंदाजा गलत हुआ हम अर्थ पे जाके कैकरॉट को वापस ले आएंगे। गोकू को धीरे धीरे समझ आ जाता है उस एक्सप्लोजन की वजह से कुछ ऐसा हुआ कि गोकू रिबाउंड हो चुका है एंड ये लोग और कोई नहीं उसके पेरेंट्स हैं। गोकू बारडॉक एंड गिने से बात करने की कोशिश करता है पर उसकी आवाज स्पेसशिप से बाहर नहीं जा रही थी एंड बारडॉक एंड गिने तक नहीं पहुंच रही थी। गिने बारडॉक से कहती है बारडॉक तुम्हें ऐसा नहीं लगता कोई हमसे कुछ कहना चाहता है? बारडॉक रिप्लाई करता है ये वक्त इन सब बातों का नहीं है। सो गाइस पार्ट वन यहाँ पे खत्म हो जाता है। पार्ट टू के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।